आज चलिए मैं आपके साथ Veg Fried Rice बनाने का सबसे सिंपल तरीका शेयर करती हूँ। मतलब इसे बनाना सच में बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले लेंगे पैन और इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच तेल। आप चाहो तो यहाँ पर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इसमें ऐड करेंगे बिल्कुल फाइन चॉप किया हुआ अदरक, लहसुन एंड हरी मिर्च। सभी को मैंने बिल्कुल फाइन चॉप कर दिया है, चाहो तो ग्रेट करके भी इस्तेमाल कर सकते हो। और साथ में ही एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बिल्कुल फाइन चॉप किया। सब्जियाँ जितनी फाइन चॉप करोगे उतना अच्छा टेस्ट एंड लुक दोनों आएगा। तो बस हल्का सा सॉटे कर लेंगे। जो Veg Fried Rice होता है उसमें सब्जियां बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होती है। एंड जब हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, मतलब पिंक कलर आ जाए, तो उसके बाद ऐड कर देंगे कुछ और सब्जियां। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है गाजर, बिल्कुल फाइन चॉप किया हुआ, ग्रीन शिमला मिर्च, रेड बेल पेपर एंड साथ में पत्ता गोभी। आप चाहो तो यहाँ पर बीन्स भी इस्तेमाल कर सकते हो। एंड बस हल्का सा सॉटे कर लेंगे, मतलब सब्जियों को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना, क्रंच बिल्कुल लूज़ नहीं करना है। तो बस इसे हम हल्का सा मिक्स करेंगे एंड उसके बाद ऐड कर देंगे चावल। तो मैंने यहाँ पर चावल को पहले से बनाकर अच्छे से ठंडा कर लिया था, तभी जो Veg Fried Rice है उसमें असली मज़ा आता है। तो बस इसे मैं यहाँ पर ऐड कर दे रही हूँ। एंड जितने भी स्पाइसेस और सॉसेज है वो चावल के ऊपर जाएंगे। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ काली मिर्च का पाउडर और एक चम्मच ऐड करेंगे टोमेटो केचप। आप अपने फ्लेवर के अनुसार ऐड कर सकते हो। और साथ में ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून इतना विनेगर और साथ में ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पर एक tablespoon green chilli sauce. अच्छा सा स्पाइसी टेस्ट आएगा। और हाफ टी स्पून मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ सोया सॉस। तो मैंने यहाँ पर डार्क सोया सॉस यूज़ किया है तो थोड़ा कम ऐड कर रही हूँ। बस अच्छे से जेंटली मिक्स कर लेंगे ताकि चावल का दाना बिल्कुल ना टूटे। एंड फाइनली स्प्रिंकल कर देंगे धनिया पत्ता, चाहो तो स्प्रिंग अनियन का भी यूज़ कर सकते हो। एंड मिक्स करने के बाद गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। मतलब इतना अच्छा टेस्ट है इसका, आप एक बार ज़रूर से ट्राई करना इस तरीके से, आपको बहुत पसंद आएगा। तो ट्राई करो एंड ट्राई करने के बाद रेसिपी कैसी बनी मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर करना। अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब।